और इस अवसर पर विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय संयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरेंद्र कुमार जैन ने कहा कि इस बार की यात्रा का आयोजन मेवात के हिंदू समाज ने ही आग्रहपूर्वक करने का निश्चय किया। इसीलिए विश्व हिंदू परिषद मेवात से बाहर के हिंदू समाज को वहां न बुलाकर संपूर्ण प्रदेश के लिए एक कार्यक्रम की घोषणा कर रहा है।
अधूरी यात्रा को एक बार फिर से पूरा करना है, इस बात का लक्ष्य आज बैठ करके तय किया गया। दिल्ली के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। सर, जिस तरीके से इस पूरी यात्रा को हम देखें, इसके पहले जब यात्रा हुई थी पथराव हुआ, तमाम लोग मारे गए, मंदिरों में बंधक बना के रखा गया। इस बार यात्रा निकले सर्व समाज के लोग इसमें मौजूद हैं, किस तरीके से पूरा ही रोड मैप रहेगा?
वहां के हिंदू समाज ने मिलकर तय किया इस बार यात्रा हम करेंगे। श्रावण के आखिरी सोमवार को मंदिर में जाकर जलाभिषेक करने का अधिकार प्रत्येक हिंदू को है। कौन रोकेगा यदि अरुण जेलदार वहां मंदिर में जाएंगे? कौन रोकेगा यदि वहां का कोई प्रमुख प्रतिनिधि या सामान्य हिंदू वहां मंदिर में जाकर जलाभिषेक करना चाहे? उनको सुरक्षा की जिम्मेदारी सरकार की है। इसलिए हमने तय किया है, वहां का समाज कर रहा है, सर्व हिंदू समाज के नाम से कर रहा है। कुछ प्रमुख संत वहां जाएंगे, वहां के समाज के प्रतिनिधि होंगे। पूरे हरियाणा के हिंदू समाज को हमने आह्वान किया है कि आप सब अपने अपने स्थान पर मंदिरों में सामूहिक जलाभिषेक करें और 11 बजे ये मुहूर्त हमने तय किया है। इसीलिए किया है कि जी ट्वेंटी होने जा रहा है, इसीलिए किया है प्रशासन का कॉम्बिंग ऑपरेशन चल रहा है, उसमें बाधा न बने और हम सहयोगी बनकर काम करें। और प्रशासन में यह क्षमता है, वो पिछली गलतियों से सबक लेंगे और इस बार कोई अनटुवर्ड इंसिडेंट न हो, ये जिम्मेदारी प्रशासन की है।
प्रशासन लगातार लोगों को उठा रहा है, उनके ऊपर भी पत्थरबाजी हो रही है। हरियाणा सरकार लगातार तकरीबन 200 से ज़्यादा लोगों का टारगेट लेके चल रही है पकड़ने के लिए। लेकिन जिस तरीके से ये पूरी यात्रा अब आप लोग निकालेंगे, इसमें एक और सवाल है कि कुछ ऐसे असामाजिक तत्व हैं जो अभी से ही इस तरीके के बयानबाजी कर रहे हैं। इंटरनेट बंद कर देने से क्या बयानबाजी बंद हो जाएगी? क्या उन्हें नज़र बंद करने की ज़रूरत नहीं है?
ऐसा है कि बयानबाजियों से हिंसा नहीं भड़की, ये हिंसा की तैयारी तो बहुत पहले से चल रही थी। तो इसलिए ये कहना कि किसी के वीडियो से या किसी के बयान से हिंसा भड़की, ये उस हिंसा को कवर फायर देना जैसा है। ये स्वयं वहां के पुलिस अधिकारी भी कह रहे हैं, मुख्यमंत्री का भी बयान आया, डीजीपी का भी बयान आया, ये सुनियोजित थी, किसी के बयान से प्रेरित नहीं थी। इसलिए मैं समझता हूं उस योजना बनाने वाले मस्तिष्क को ठीक करने की जरूरत है जो प्रशासन कर रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद। कैमरा मनीष के साथ गौरव मिश्रा, news india, दिल्ली।